कर तक जो था entertainment वो आज क्यों बन गई है बत्तमीजी यही सवाल पूछ रहे हैं वीजे आंडी किसके context में आये जानते हैं हेलो दिस इस लीसा गिंगवानी वीजे आंडी जो है हर चीज़ पर बुलकुल कड़ी नजर बना कर रखते हैं बुलकुल पहनी नजर बना कर रखते हैं और वो अपने रिव्यूस के साथ साथ अपने Twitter कॉमेंट से भी लोगों को बताते रहते हैं कि आखे कोई चीज़ गलत ह और या सई ओरी हैं उनके साथ से ऐसे में निकी तंबोली को बहुत जादा बैशिंग पढ़ रही है बहुत जादो ने टार्गेट किया जा रहा है सलमान बोल रहे हैं तो सही है लेकिन घरवाले भी साथ में एकी सुर में गा रहे हैं कि निकी तंबोली बत्तमीज हो गई है जी हाँ कल तक जो निकी तंबोली का एंटर्टेन्मेंट कहलाता था उनके वन लाइनर कहलाते थे आज अचानक से वो बत्तमीजी क्यों बन गई है यही सवाल उठा रहे हैं वीजे आंडी वो ये बोलते में नसर आ रहे हैं कि निकी तंबोली को हर हफते प्रेज किया जाता था उनको हर हफते उनकी तारीफ की जाती कि उनको बेमिसाल का हो जाता था वही निकी तंबोली आज अचानक से बत्तमीज कैसे हो गया है पहले तो वो एंटेटेनिंग लगता था क्या इसकी वज़े यह तो नहीं कि अब निकी तंबोली रुबिनफ के साइट पर हैं जी हा सबी इसी बात पर question उठा रहे हैं कि क्या रुबिनफ की संगती पढ़ रही है निकी तंबोली पर भारे इसी वज़े से उनके पहले समझे जाने वाले entertainment को आप बत्तमीज ही समझा जाता है आपको क्या लगता है कि सच में निकी तंबोली बत्तमीज हो गई है या फिर उनकी entertainment quality जो पहले थी उसको अब बत्तमीज ही समझा जाने लगाए क्योंकि वो रुबिनफ के साथ है आई कर दे सीपर चर्चा कॉमेंट सेक्शन में और लगातर आप हम ऐसा जोड़े रहे क्योंकि और भी कई सारी खबरे हैं जो में आप तक पहुंचानी है और आपको उसके लि